सफल होने के लिए टू डू लिस्ट कैसे बनाएँ? लेखक अमूल शर्मा। आपकी सफलता। टू डू लिस्ट एक ऐसी चाबी है जिससे हम अपनी सफलता, सक्सेस के दरवाजे खोलकर सफल बन सकते हैं। सफल होने के लिए हमें केवल वही कार्य करने चाहिए जो सफल होने के लिए ज़रूरी हो। अधिकतर लोग पूरे दिन बहुत से कार्य करते हैं। उन्हें लगता है कि उन्होंने आज बहुत से कार्य कर लिए, आज का दिन तो उनके लिए एक सफल दिन माना जाना चाहिए। लेकिन यदि उनके दिन के कार्यों की एनालिसिस की जाए तो आप पाएँगे कि वो लोग पूरे दिन कार्य तो करते रहे, लेकिन ज़रूरी कार्य करना तो वह भूल ही गए। बहुत से लोग पूरे दिन बिना मतलब के कार्य करते रहते हैं जिनका कोई पॉजिटिव रिज़ल्ट नहीं निकलता। शाम को वह पाते हैं कि इतने सारे कार्य किए लेकिन ज़रूरी कार्य तो वह भूल ही गए। पूरे दिन बिज़ी रहे लेकिन कुछ नया नहीं कर पाए, कोई रिज़ल्ट तो हाथ लगा ही नहीं। दोस्तों, ऐसा यदि आपके साथ भी होता है और कोई भी कार्य आपका सही समय पर पूरा नहीं हो पाता तो ये टाइम मैनेजमेंट आर्टिकल आपके लिए ही है। आपकी इन सभी समस्याओं का एक ही समाधान सोल्यूशन है और वह है टू डू लिस्ट. सभी सफल लोग, सक्सेसफुल पीपल, इसका उपयोग करते हैं। यदि आप भी सफल होना चाहते हैं या आप एक स्टूडेंट हैं तो आपको टू डू लिस्ट बनाना आना ही चाहिए। आइए सबसे पहले जानते हैं कि यह टू डू लिस्ट क्या होती है। टू डू लिस्ट क्या होती है? What is to do list? To do list एक ऐसी लिस्ट होती है जिसमें कुछ कार्य लिखे होते हैं और इन कार्यों को हमें एक दिन में पूरा करना होता है। इसे आप किसी कागज़ पर लिख सकते हैं। आजकल तो लोग इसे अपने मोबाइल, लैपटॉप में भी लिखते हैं। साथ ही बहुत से ऐप भी इसके लिए आजकल आ गए हैं। लेकिन मैं आपको इसे कागज़ पर ही लिखने की सलाह दूँगा। टू डू लिस्ट का अर्थ, to do list meaning in Hindi. बहुत से लोग बहुत जटिल तरीके से बताते हैं जिसे समझना आसान नहीं होता, लेकिन मैं आपको इसे एक उदाहरण के द्वारा बताने की पूरी कोशिश करूँगा। एक अच्छी टू डू लिस्ट कैसे बनाएँ? How to make to do list in Hindi. यहाँ मैं आपको एक उदाहरण के द्वारा बताता हूँ कि एक प्रभावशाली टू डू लिस्ट कैसे बनाएँ। How to make an effective to do list in Hindi. यदि आपको अपना आने वाला कल सफल बनाना है तो आज ही एक पेज पर वो सभी कार्य लिख लीजिए जो आप कल करने चाहिए। मान लीजिए कमल को कल अपने ऑफ़िस की एक ज़रूरी फ़ाइल पूरी करनी है। उसे परसों एक शादी में जाना है जिसके लिए कल कपड़े खरीदने हैं। साथ ही कल उसने अपने बच्चों को पार्क में घुमाने का वादा किया हुआ है। अरे, सुबह तो उसे अपने दोस्त सुरेश के घर जाकर उसे प्रेजेंटेशन के बारे में कुछ जानकारी भी देनी है। और हाँ, रात को सात बजे एक बिज़नेस सेमिनार में भी तो जाना है जो एक घंटे तक चलेगा। अब कुल पाँच काम ऐसे हैं जो कमल को कल करने ही करने हैं, कहीं वो कोई काम भूल न जाए। अब वो इसके लिए एक टू डू लिस्ट बना सकता है जो इस प्रकार होगी। वन, सुबह सुरेश के यहाँ जाना है। दो, ऑफ़िस में फ़ाइल पूरी करनी है। थ्री, शाम को बच्चों के साथ छह बजे पार्क में जाना है।
फोर, शाम साढ़े सात पर बिज़नेस सेमिनार में जाना है। पाँच, सेमिनार से लौटते समय कपड़े खरीदने हैं। ये टू do list मैंने आपको एक एग्ज़ाम्पल के रूप में दी है। आप अपने हिसाब से इसे बना सकते हैं। To do list V S time table. कुछ लोग इसे टाइम टेबल की तरह मानते हैं, जबकि आपको बता दूँ कि टू do list एक टाइम टेबल से बहुत अलग होती है। एक टाइम टेबल में आपको वो सभी कार्य रखने होते हैं जिन्हें एक फिक्स टाइम में करना होता है, जबकि टू do list में समय का कोई बंधन नहीं होता है। यहाँ समय लिख भी सकते हैं और नहीं भी। टाइम टेबल का सबसे अच्छा उदाहरण रेलवे टाइम टेबल है, जहाँ फिक्स टाइम पर ट्रेन्स के आने जाने का समय लिखा होता है। जबकि एक टू do list का उदाहरण मैंने आपको दे दिया है। कमल को कल कपड़े खरीदने हैं, यह उसने फिक्स किया हुआ है, लेकिन कब खरीदने हैं, ये फिक्स नहीं किया है। उसने सेमिनार से लौटते समय कपड़े खरीदे, जबकि वह चाहता तो ऑफ़िस से लौटते समय भी खरीद सकता था। टाइम टेबल यदि आप बनाते हैं तो वह रोज समय से पूरा हो जाए, इसकी गारंटी बहुत कम होती है, जबकि टू do list के पूरे होने की बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है। टू do list एक बेहतरीन तरीका है जिससे हम कोई भी सफलता आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि इसमें फ्लेक्सिबिलिटी होती है, जबकि टाइम टेबल में ऐसा नहीं होता। टू do list बनाने के फ़ायदे क्या है? Advantages of creating to do list. दोस्तों, टू do list बनाने के बहुत से फ़ायदे हैं जो आपको एक साधारण इंसान से सफल इंसान में बदल सकती है। वन, रोज टू do list बनाने से आपके सभी ज़रूरी कार्य सही समय पर पूरे हो जाते हैं। दो, आप कुछ भूलते नहीं हैं क्योंकि क्या क्या करना है इसकी पूरी लिखित लिस्ट आपके पास हर समय होती है। थ्री, टू do list बनाने और इसे फॉलो करने से आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। फोर, टू do list बनाने से आप अपने समय का सही उपयोग, राइट यूज ऑफ़ टाइम, कर पाते हैं और फालतू के कार्यों में आपका टाइम वेस्ट नहीं होता। फाइव, टू do list बनाने से आप कार्य समय पर पूरे न हो पाने की वजह से होने वाली टेंशन या स्ट्रेस से बचे रहते हैं और आपको अच्छा फील होता है। सिक्स, सभी सफल लोग इसका उपयोग करते हैं। यदि आप भी इसका उपयोग करेंगे तो सक्सेस ज़रूर मिलेगी। सेवन, टू do list बनाने और इसे फॉलो करने से आपका आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ा हुआ रहता है, जिसकी वजह से आप कोई भी कठिन कार्य आसानी से कर लेते हैं। टू do list किस समय बनाएँ? टू do list बनाने का सबसे अच्छा समय रात को सोने से पहले का होता है या फिर सुबह उठने के ठीक बाद का होता है। मेरी सलाह।
रात आपका सबकॉन्शियस माइंड इन विचारों पर कार्य करता है और दूसरे दिन सुबह से शाम तक आपके अंदर उस विचार या कार्य को पूरा करने की अंदर से प्रेरणा, इनर मोटिवेशन मिलती रहती है। टू डू लिस्ट में कौन कौन सी बातें लिखी जा सकती है? दोस्तों, अधिकतर लोग सोचते हैं कि टू डू लिस्ट में केवल वही कार्य लिखे जा सकते हैं जो आपके ऑफ़िस, बिज़नेस, पढ़ाई आदि से रिलेटेड हों। जबकि ऐसा नहीं है। आप अपनी टू डू लिस्ट में मौजमस्ती की, कहीं घूमने जाने के बारे में भी लिख सकते हैं। यानी आप इसमें कोई भी कार्य लिख सकते हैं। यहाँ आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बता दूँ कि आप अपनी टू डू लिस्ट को रोज तीन भाग में लिख सकते हैं। वन, पहले भाग में और सबसे पहले आप अपने उन कार्यों को लिखिए जो सबसे ज़रूरी, अर्जेंट वर्क हो और दिन में सबसे पहले आपको वही कर करने हैं। दो, दूसरे भाग में आप उन कार्यों को लिख सकते हैं जो आपके लिए महत्वपूर्ण, इंपॉर्टेंट वर्क तो है लेकिन उन्हें आप दिन में कभी भी कर सकते हैं। थ्री, तीसरे भाग में आपको वो सभी कार्य लिखने हैं जो आपके लिए कम महत्वपूर्ण, लेस इंपॉर्टेंट है और उन्हें आप सभी कार्यों के बाद करना चाहते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपके अर्जेंट वर्क हमेशा सही समय पर पूरे होंगे, चाहे दिन में अचानक आने वाले व्यवधान से आप बाकी कार्य कर पाए या नहीं। अगर किसी दिन कुछ छूट जाए तो क्या करें? दोस्तों, जीवन में सब कुछ फिक्स नहीं होता। कभी कभी अचानक कुछ बाधाएँ ऐसी भी आ जाती हैं जिसकी वजह से हो सकता है आपका कोई कार्य ऐसा रह जाए जो आपकी टू डू लिस्ट में शामिल हो। तो क्या करें? तो इसके लिए सबसे अच्छा तरीका है कि ऐसा होने पर आप उस छूटे हुए कार्य को कल की टू डू लिस्ट में शामिल कर लें और पूरा कर लें। सच कहें तो टू डू लिस्ट एक बेहतरीन तरीका है जिससे हम कोई भी सफलता आसानी से प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि इसमें फ्लेक्सिबिलिटी होती है जबकि टाइम टेबल में ऐसा नहीं होता। टू डू लिस्ट में एक दिन के लिए कितने कार्य होने चाहिए? यह कोई निश्चित नहीं है कि आप अपनी टू डू लिस्ट में कितने कार्य रखें। ऐसा इसलिए है क्योंकि प्रत्येक कार्य पूरा होने में अलग अलग समय लेता है। इसलिए मेरी सलाह है कि आप एक दिन में उतने कार्य रखें जो लगभग 10 घंटे में पूरे हो जाएँ। बाकी बचे समय को आप अचानक होने वाले कार्यों के लिए रख लीजिए। इस तरह आपके सभी कार्य रोज पूरे हो जाएँगे। या आप अपनी लिस्ट में उतने कार्यों को लिखिए जितने आप कर सकते हैं। आवश्यकता से ज़्यादा कार्य कभी न लें वरना आप बोर हो जाएँगे और बहुत से कार्य आपके रोज छूट जाया करेंगे। टू डू लिस्ट के लिए किन किन सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए? टू डू लिस्ट बनाते समय और उसे फॉलो करते समय हमें बहुत सी सावधानियाँ, precautions for to do list रखनी चाहिए। आइए जानते हैं कि सावधानियाँ क्या क्या है। वन, आप अपनी लिस्ट ऐसी बनाएँ जिसे फॉलो करते समय आप एक समय पर केवल एक कार्य ही करें। इससे फ़ायदा ये होगा कि आप एक कार्य पर ही फोकस कर सकेंगे और कार्य सही से पूरा होगा।
दो, अपनी टू do list में उतने ही कार्यों को रखें जितने आप एक दिन में कर सकते हो। थ्री, मेरी सलाह है आप अपनी टू do list को एक पेपर पर ही रखें। मोबाइल या किसी लैपटॉप में न लिखें। यकीन मानिए इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। फोर, रोज अपनी टू do list की समीक्षा, एनालिसिस करें ताकि पता चल सके कि कौन कौन से कार्य पूरे हो गए और कौन से कार्य रह गए। पाँच, टू do list में आप रोज कुछ नया और अच्छा करते रहें। लिस्ट को लेकर बिल्कुल भी कठोर न बने। यदि ज़रूरी हो तो कुछ कट या पेस्ट भी किया जा सकता है। सिक्स, अपनी टू do list को हमेशा अपने साथ लेकर चलें और जो कार्य होते जाएँ उन्हें काटते जाएँ। सात, जब आप अपने अर्जेंट वर्क कर रहे हों तो अपने मोबाइल को साइलेंट मोड पर रखें या उसे ऑफ़ कर लें। आठ, सबसे बड़ी सावधानी यह रखें कि जब भी आपको लगे कि टू do list को फॉलो करते समय आपकी प्रोडक्टिविटी बढ़ नहीं रही है या आपको इससे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है तो तुरंत सावधान हो जाएँ और समझें कि कहीं कोई कमी रह रही है। समीक्षा करें, कमी को पता करें और उसे जल्दी से जल्दी फिक्स, फिनिश कर लें। दोस्तों, ये how to create to do list in Hindi आपको कैसा लगा? यदि यह Hindi article on how to make an effective to do list for work in Hindi आपको अच्छा लगा तो आप इन हिंदी लेख को शेयर कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप अपना कमेंट दे सकते हैं और हमें ईमेल भी कर सकते हैं। यदि आपके पास हिंदी में कोई article, inspiring story, life tips, inspiring poem, Hindi quotes, money tips या कोई और जानकारी है और यदि आप वो हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो कृपया उसे अपनी फ़ोटो के साथ हमें ईमेल करें। हमारी ईमेल आईडी है आपकी सफलता एट जी मेल डॉट कॉम। यदि आपकी पोस्ट हमें पसंद आती है तो हम उसे आपके नाम और फ़ोटो के साथ अपने ब्लॉग पर पब्लिश करेंगे। Thanks.